Hello student, Anisha Pasha Salvi, your biology mentor. तो बच्चों welcome to our the last topic of plant growth and development which is photoperiodism and vernalisation, right. ये बहुत छोटू सा बट इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, आपको केवल इसमें कंसेप्ट समझना है और कुछ भी नहीं है। एक बार कंसेप्ट समझ लिया तो जिंदगी भर ही नहीं भूलोगे, राइट। बहुत ही छोटू सी बात है, आ जाओ। फोटोपीरियडिज्म, देखो फोटो का मतलब क्या होता है, that means हम लाइट की बात कर रहे हैं, है ना। पीरियड, पीरियड का मतलब होता है कि हम कुछ स्टेज की बात कर रहे हैं, है ना, एक पर्टिकुलर एक स्टेज की बात करें कि इतने समय तक, इतने टाइम तक, राइट, इतने टाइम तक हमें क्या चाहिए, लाइट चाहिए, तब जाकर के उस पर्टिकुलर प्लांट में फ्लावरिंग होगी। ये होता है फोटोपीरियडिज्म। यानी कि हम देखते हैं कि लाइट और क्रिटिकल उसका जो कंडीशन होता है वो, राइट। तो चलो, it has been observed that some plant require a periodic exposure to light induce flowering. हमें कितना लाइट चाहिए उस फ्लावर को उगाने के लिए, वो ही क्या है, फोटोपीरियडिज्म है। It is also seen that such plant are able to measure the duration of exposure of light. हम क्या कर सकते हैं कि हम मेजर कर सकते हैं कि किस प्लांट में कितनी लाइट आ सकती है, कि कितना किस लाइट पर फ्लावर आ सकता है। For example, some plant require the exposure to light for a period exceeding, exceeding a well defined critical duration. Critical duration क्या होती है अभी हम जस्ट बात करेंगे। While other must be expose to light for a period less than this critical duration before the flowering is initiated in the, क्या हो रहा है आ जाओ देखो बच्चों, ठीक है, हमारे पास दो कंडीशन होती है। एक कंडीशन होती है short duration plant, right, short duration plant. क्या मतलब है मैम इसका? इस शॉर्ट ड्यूरेशन प्लांट को जो लाइट है वो क्या चाहिए, कम चाहिए, ठीक है, कम चाहिए, और जो डार्क है वो उसको ज्यादा चाहिए, तभी ये क्या कर सकते हैं, फ्लावरिंग कर सकते हैं। ये बात समझ में आई? एसडीपी का मतलब समझ में आया, that mean short duration plant, ठीक है, या short day plant, short day plant. Short day plant का मतलब है कि भाई इन प्लांट को जो लाइट है वो कम चाहिए होती है, डार्क ज्यादा चाहिए, तभी ये फ्लावरिंग कर सकते हैं। ये समझ में आ गई? आ जाओ इसका कंसेप्ट समझे। ये हम किसके लिए कर रहे हैं, शॉर्ट डे प्लांट के लिए कर रहे हैं, ठीक है, शॉर्ट डे प्लांट के लिए कर रहे हैं। इसका जो क्रिटिकल, थोड़ा ऊपर, ठीक है, इसकी जो क्रिटिकल कंडीशन है, पिंक से बनाती हूँ, ठीक है, इसकी जो क्रिटिकल कंडीशन है वो ये है, ठीक है, ये क्या है इसकी क्रिटिकल कंडीशन। क्या मतलब होता है क्रिटिकल कंडीशन का, समझ लें पहले, ठीक है। देखो शॉर्ट डे प्लांट है, दैट मींस इसको जो सनलाइट है या जो इसको लाइट है वो बहुत कम चाहिए होती है, कम चाहिए होती है, ठीक है। आ जाओ फर्स्ट कंडीशन पे। फर्स्ट कंडीशन पे मैंने क्या किया, मैंने जो लाइट है, ठीक है, इसको लाइट यहां तक दे दी। सेकंड में मैंने क्या किया, इसकी क्रिटिकल कंडीशन से लाइट मैंने ज्यादा दे दी। थर्ड वाले में मैंने क्या किया, पहले मैंने इसको जो इसकी क्रिटिकल कंडीशन थी उससे पहले तक लाइट दी, फिर इसको मैंने यहां पर लाइट दी, फिर मैंने इसको वापस से लाइट दे दी। समझ में आया? तो एसडीपी को क्या चाहिए, इस क्रिटिकल लाइन से, इस क्रिटिकल लाइन से कम लाइट चाहिए, या तो लाइट कम हो या सिर्फ यहां तक लाइट हो, तब जाकर के ये फ्लावरिंग करेगा। तो आप बताओ कंडीशन वन में फ्लावरिंग होगी या नहीं होगी? होगी। क्यों? क्योंकि इसका डार्क ज्यादा है और इसकी जो लाइट है वो कम है, तो यही तो कंडीशन हमने बोली है, लाइट हमारा कम है, डार्क हमारा ज्यादा है, तो ये क्या कर लेगा, यहां पर ये कर लेगा फ्लावरिंग, राइट, यहां पर ये फ्लावरिंग कर लेगा। दूसरी कंडीशन में आ जाओ, यहां पर डार्क, यहां पर जो डार्क है वो कितना सा है और लाइट देखो कितनी है, यानी कि यहां पर लाइट जो है वो ज्यादा है, डार्क जो है कम है। इस कंडीशन में एसडीपी में फ्लावरिंग होगी क्या? नहीं। तो यहां पर फ्लावरिंग तो नहीं होगी, केवल पत्तियां ही पत्तियां तुम्हें दिखेंगी। डन। थर्ड कंडीशन पे आ जाओ। यहां पर बच्चों तुमने यहां पर लाइट दी, तो तुम सोचोगे कि मैम क्रिटिकल कंडीशन से तो ऊपर ही दी है ना लाइट, तो यहाँ पर तो फ्लावर होना चाहिए। नहीं, आपने डार्क जोन को डिस्टर्ब कर दिया। इसका जो डार्क जोन था, ये इसका डार्क जो जोन था वो क्या कर दिया आपने, डिस्टर्ब कर दिया, राइट। अब आप ये डिस्टर्ब करोगे तो ये जो है इतना बड़ा जो पार्ट है इसको लाइट जोन ही माना जाएगा। क्या माना जाएगा? लाइट जोन ही माना जाएगा। तो डेफिनेटली यहां पर फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा। कौन? एसडीपी, शॉर्ट डे प्लांट यहां पर कोई भी फ्लावरिंग नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर भी क्या रह जाएंगी, सिर्फ और सिर्फ लीव रह जाएंगी, और यहां पर जो आएगा वो फ्लावर भी आएगा। ये बात समझ में आ गई क्या? ये बात क्लियर है क्या? क्या होता है एसडीपी? आ जाओ। तो The former group of plants are called long day plants while the latter ones are termed short day plants. मतलब जिसको लाइट कम चाहिए, डार्क ज़्यादा चाहिए, वो हो गया हमारा शॉर्ट डे प्लांट, और जिसको लाइट ज़्यादा चाहिए, ठीक है, ओ हाँ, उसको लाइट ज़्यादा चाहिए, डार्क कम चाहिए, वो जाएंगे long day plant, right. The critical duration different for the different plant, critical duration अलग अलग है। अब मान लीजिए, ठीक है, अब मान लीजिए कि शॉर्ट डे प्लांट के लिए इसका क्रिटिकल जोन था कि ये डार्क से थोड़ा ऊपर ही होना चाहिए, नहीं तो इसका क्रिटिकल जोन स्टार्ट हो जाएगा। ये इसका क्रिटिकल जोन अबव हो गया, ये इसका क्रिटिकल जोन पार कर गया, तो यहाँ फ्लावरिंग नहीं हुई। लेकिन यदि मैं यही कंडीशन लॉन्ग, अ, डे, डे प्लांट के लिए करूं, एल डी पी के लिए करूं, तो क्या होगा? एल डी पी के लिए, ठीक है, एल डी पी के लिए अब अपन बात कर रहे हैं। एल डी पी में क्या चाहिए? लाइट ज्यादा चाहिए, ठीक है, और डार्क कम होना चाहिए, डार्क कम होना चाहिए, तो इसका भी क्रिटिकल जोन बना लिया जाए। इसका क्रिटिकल जोन है लाइक दिस, ठीक है, ये इसका क्रिटिकल जोन है, यहां तक इसको लाइट चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि लाइट तुमने क्या दी, एक तो लाइट इस क्रिटिकल जोन से ऊपर दी, एक लाइट तुमने यहां पर दी, यहां से यहां तक दी, फिर तुमने ये क्या किया, यहां पर दी, यहां पर दी, फिर यहां पर दी। अब क्या होगा, देखो एलडीपी में यहां से तुमने ऊपर दी है, लाइट तुमने ऊपर दी है, जबकि इसको लाइट क्या चाहिए, ज्यादा चाहिए, तो यहां पर तो लाइट कम है, यहां पर तो लाइट कम है, तो यहां पर लीफ होगी, फ्लावरिंग नहीं होगा, राइट। यहां पर जो है लाइट तुमने ज्यादा दी है, लाइट तुमने ज्यादा दी है, तो डेफिनेटली यहां पर क्या होगा, फ्लावरिंग होगी, राइट। यहां पर भी ये कंसीडर करोगे लाइट जोन को, ये कंसीडर करोगे डार्क जोन को, तो यहां पर भी फ्लावरिंग होगी, जस्ट अपोजिट टू द, यहां पर देखो दो बार लीफ है, क्योंकि लाइट ज्यादा है, लाइट ज्यादा है तो लीफ आई, जहां डार्क ज्यादा है वहां पे फ्लावरिंग हुआ, किसमें, एसडीपी में। जब तुम एलडीपी की बात करोगे तो लाइट जहां पर कम है, ये थोड़ा सा ऊपर कर लो तो ज्यादा सही रहेगा, हाँ अब बिल्कुल सही है, यहां तक लाइट है, लाइट तुमने कम दी है, इसके क्रिटिकल जोन से भी कम दे दी, तो वहां पर क्या होगी, लीफ ही होगी। यहां पर तुमने लाइट ज्यादा दी है तो फ्लावरिंग, यहां पर लाइट ज्यादा है तो फ्लावरिंग। Is that clear?
आ, ठीक है, आप समझ लो। शॉर्ट डे प्लांट्स के लिए, शॉर्ट डे प्लांट्स में देखो बच्चों, यहाँ पर आपने, यहाँ पर आपने लाइट इसको ज्यादा दे दी, ये इसकी क्या है, क्रिटिकल, ये इसकी क्रिटिकल कंडीशन है, ठीक है, ये इसकी क्रिटिकल कंडीशन है। इस क्रिटिकल कंडीशन से तुमने लाइट इसको यहां तक दे दी, तो फ्लावरिंग हुई क्या? नहीं हुई, नहीं हुई फ्लावरिंग। यहां पर क्रिटिकल लाइन से या तो लाइट यहां तक हो या फिर लाइट यहां पर हो, तो दैट मीन्स इसको प्रॉपर अपना डार्क जोन मिला है, तो यहां पर इसने फ्लावरिंग कर दी। थर्ड वाली कंडीशन देखो, तुमने पहले क्रिटिकल जोन से ऊपर लाइट दी, फिर तुमने इसका डार्क जोन डिस्टर्ब कर दिया, तो फ्लावरिंग हुई क्या? नहीं हुई। तो दैट मीन्स इस कंडीशन, ये ऑप्टिमम कंडीशन है इस शॉर्ट डे प्लांट के लिए, तो सिर्फ और सिर्फ यहां पर क्या हुआ, फ्लावरिंग हुई। अब आ जाओ लॉन्ग डे प्लांट में, इसका क्रिटिकल जोन ये है, इससे ज्यादा तुमने लाइट दी है और डार्क कम रखा है, तो वो इसके लिए अच्छी कंडीशन हुई, तो फ्लावर आ गया। यहां पर इस क्रिटिकल लाइन से तुमने कम लाइट दी, तो यहां पर फ्लावर नहीं आया, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया। यहां पर तुमने लाइट दी, फिर यहां पर तुमने लाइट दी, तो लाइट जोन बढ़ गया, डार्क जोन यही रह गया, तो सीधी सी बात है फ्लावरिंग होगी। आ गया कंसेप्ट समझ में, फोटोपीरियडिज्म। अब क्या होगा, ठीक है, एक चीज समझानी है। देखो बच्चों, एक होता है पीआर और एक होता है पीएफआर, ठीक है, पीआर और पीएफआर। यहां पर जब लाइट होगी, ठीक है, लाइट होगी तो लाइट में यानी कि तुम्हारे पास क्या है, सन चाचू है, सन चाचू है तो डेफिनेटली रेड लाइट होगी कि नहीं होगी भाई, विबग्योर है, विबग्योर है, रेड लाइट होगी। तो जो पीआर है बच्चों, ये क्या है, स्टेबल है और इनएक्टिव है, ठीक है, स्टेबल है और इनएक्टिव है। इसको लाइट मिलेगी तो ये क्या करेगा, ये पीएफआर बनाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, पीएफआर कन्वर्ट हो जाएगा। ये पीआर होता कहाँ है, ये पीआर होता कहाँ है, ये होता है लीव्स के अंदर, ठीक है, लीव्स के अंदर होता है, लीव्स में सिंथेसिस होता है, ठीक है, लीव्स में सिंथेसिस होता है पीआर का, और पीआर कन्वर्ट हो जाता है in the presence of day time, ठीक है, डे टाइम पे या लाइट, रेड लाइट की प्रेजेंस में ये पीएफआर में कन्वर्ट हो जाता है। पीएफआर क्या है, इनएक्टिव है, ओ सॉरी एक्टिव है और अनस्टेबल है, एक्टिव है और अनस्टेबल है। ये क्या करेगा, पीएफआर, ठीक है, पीएफआर डार्क में किसमें? पीएफआर या तो यूज किया जाएगा या फिर ये डिग्रेड हो जाएगा, ठीक है, या तो ये कंज्यूम्ड हो जाएगा, कंज्यूम किसमें होगा? पीआर में, ठीक है, या फिर ये डिग्रेड हो जाएगा। लेकिन पीआर क्या होगा? हमेशा सिंथेसाइज होगा, याद रखेंगे, पीआर सिंथेसाइज होगा, पीएफआर डिग्रेड हो जाएगा या फिर यूज हो जाएगा। तो पीएफआर क्या करेगा? इसमें यूज हो गया या फिर डिग्रेड हो जाएगा। Is that clear? इसका जो नैनोमीटर है बच्चों वो 720 से 740 के बीच में होता है, राइट। और इसका जो स्पेक्ट्रम होता है वो 680 नैनोमीटर के बीच में होता है। ये बात समझ में आ गई। अब देखो क्या हुआ, यदि हम बात करें एसडीपी के लिए, ठीक है, एसडीपी के बात लिए करें तो मेरी बात सुनो, यहां पर एसडीपी को क्या चाहिए? लाइट कम चाहिए, तो डार्क इसको ज्यादा चाहिए, डार्क इसको ज्यादा चाहिए, तो यहां पर पीएफआर से क्या बनेगा? पीआर। किसके केस में? एसडीपी में। क्यों? क्योंकि डार्क ज्यादा होगा ना, डार्क ज्यादा चाहिए एसडीपी को, तो पीएफआर से पीआर बनेगा, तो एसडी के लिए होगा, पीएफआर ज्यादा बन रहा है तो पीआर ज्यादा होगा और पीएफआर कम होगा, तो ठीक है, एक से ज्यादा होगा ये कंडीशन। यदि हम बात करें एलडीपी के लिए, एलडीपी के लिए बात करोगे तो लाइट ज्यादा चाहिए, ठीक है, और डार्क कम चाहिए, तो लाइट ज्यादा होगी तो पीआर से क्या बनेगा? पीएफआर ज्यादा बनेगा, ठीक है, लाइट ज्यादा होगी तो पीआर से पीएफआर बनेगा। That mean यहाँ पर जो इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी? PFR upon PR greater than 1। ये बात समझ में आ गई क्या? ये बात समझ में आ गई? ये जो फोटो पीरियडिज्म है ये करवाते क्यों हैं? देखो बच्चों, ये हॉर्टिकल्चर, प्लांट टिश्यू कल्चर में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, एग्रीकल्चर में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि फ्लावरिंग होगी, फ्लावरिंग होगी तो फ्रूट आएगा, फ्रूट आएगा तो हमें काम आएगा, हाँ है ना? ठीक है, ये क्वेश्चन समझ में आ गई। आ जाओ। So there are many plant however where there is no such correlation between exposure to light duration. और कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जिसको कोई मतलब होता नहीं है कि कितना डार्क आ रहा है कितना लाइट हो रहा है, उसको हम कहते हैं डे न्यूट्रल प्लांट। न्यूट्रल है, कोई एक्टिविटी शो नहीं कर रहा, डार्क हो लाइट हो, आई डोंट केयर यार, ठीक है। So correlation between exposure to light duration and induction of flowering response, such plant are called day neutral plant. So It is now also known that only the duration of light period but that the duration of dark period is also equal importance. दोनों का equal importance है। Hence it can be said that flowering in certain plant depends not only on the combination of light and dark exposure but also their relative duration. मतलब जो फ्लावरिंग है प्लांट में, जो फ्लावरिंग है या जो लीफ का जो जनरेशन हो रहा है वो सिर्फ लाइट पे या वो सिर्फ डार्क पे ही नहीं डिपेंड कर रहा है, वो combination of dark and light reaction पे डिपेंड कर रहा है, कौन सा जोन चाहिए उस पर्टिकुलर प्लांट को। डन, ये बात कहना चाह रहा है यहाँ पे। So this response of plant to period of day and night is termed as photoperiodism. इसी को हम क्या कहते हैं, फोटोपीरियडिज्म कहते हैं। इट इज ऑल्सो इंटरेस्टिंग, क्या होगा कि यदि शूट एपेक्स खुद से ही क्या हो जाए, फ्लावरिंग एपेक्स में कन्वर्ट हो जाए, तो क्या होगा, वहां पे फोटोपीरियडिज्म की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, वो अफेक्ट ही नहीं होंगे। दैट क्लियर? चलिए, this site of perception of night and dark duration are the leaves. Leaves में ही डिपेंड करता है, जैसे मैंने बताया पी आर और P F R region. It has been hypothesised that there is a hormonal substances that is a responsible for the flowering. तो कुछ ऐसे हार्मोन्स होते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट होते हैं पर्टिकुलर फ्लावरिंग के लिए, जिसको हम कहते हैं फ्लोरिजिन। ठीक है, फ्लोरिजन जो हार्मोन होता है बच्चों वो किस में पाया जाता है, लीफ में पाया जाता है। ये हाइपोथेसाइज इसलिए बोला गया है कि आज तक इसको आइसोलेट नहीं किया गया है लीव्स में से, इस हार्मोन को आज तक आइसोलेट नहीं किया कि हम बोल सके हैं कि हाँ इसका ये केमिकल कंपोजिशन है, इसका ये स्ट्रक्चर है, नहीं, इसलिए हम क्या बोलते हैं, इसको हाइपोथेसाइज बोलते हैं। डन, चलिए आगे। This hormonal substances migrate from leaves to shoot apex for inducing flowering only when the plants are exposed to the necessary inducive photoperiod. जब कोई प्लांट जैसा भी होगा, शॉर्ट डे प्लांट होगा, लॉन्ग डे प्लांट होगा, तो वो डिपेंड करता है कि कैसी पीरियड ऑफ लाइट उसको चाहिए, उसी हिसाब से वो क्या करेगा, फ्लोरिजन जो है एक्टिव होगा और कहाँ जाएगा, शूट एपेक्स में जाएगा और फ्लोरिंग को रिस्पॉन्स को क्या करेगा, इनिशिएट करेगा। डन, चलें आगे। नाउ वर्नलाइजेशन। वर्नलाइजेशन कुछ भी नहीं है, बहुत ही ईजी सी बात है। ये जो प्लांट में जो राइपनिंग होगी, जो फ्लावरिंग होगी, वो कैसी होगी बच्चों, वो होगी लो टेम्परेचर पे। बस आपको ये ध्यान रखना है, लो टेम्परेचर पे कौन सी फसल कैसी है, किस समय बोनी है, किस समय काटनी है, हार्वेस्ट करनी है, ये चीज़ें जो है वर्नलाइजेशन में इंपॉर्टेंट है। तो there are plant for which flowering is either quantitatively और qualitatively dependent on the exposure to low temperature. किस पे डिपेंड करेगी, लो टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। This phenomena is termed as vernalisation. क्या होगा, it prevent precocious reproductive development late in the growing season and enable the plant to have sufficient time to reach maturity. तो मान लीजिए कि हमारे पास क्रॉप्स होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल होती है, क्यों ऐसे बोला जाता है, कुछ दिमाग में आता है क्या कभी चीज़?
कि क्यों हम सर्दियों में ही वो फसल बोते हैं, क्यों हम गर्मियों में ही ये फसल बोते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हर फसल में हर क्रॉप का वर्नलाइजेशन होता है, एक लो टेम्परेचर चाहिए होता है। जैसे मान लीजिए कि जो वर्नलाइजेशन होता है बच्चों, वो दो टाइप की क्रॉप्स में देखा जाता है, दो टाइप की क्रॉप्स में देखा जाता है। एक होती है एनुअल और एक होती है हमारी बाइनियल। बाइनियल यानी कि जो कि दो ईयर वाली हो, ठीक है, दो साल वाली क्रॉप हो, लेकिन जिसमें फ्लावर सिर्फ एक ही बार आएंगे, तो ऐसा जो क्रॉप होगी उसको हम कहते हैं मोनोकार्पिक। क्या कहते हैं? मोनोकार्पिक कहते हैं। मतलब दो साल में उसका पूरा जीवन काल खत्म होता है, लेकिन दो साल में वो सिर्फ एक ही बार फ्लावरिंग करती है, इसलिए हम इसको बोलते हैं मोनोकार्पिक। एनुअल में क्या होगा? एनुअल में क्या होगा भाई, पूरे जीवन चक्र में, मतलब एक साल के अंदर वो अपना फ्लावर भी दे देगा। So vernalization refers to specially to the promotion of flowering by a period of low temperature. Low temperature पे वो क्या करेगा, अपने फ्लावरिंग को प्रमोट करेगा, लो टेम्परेचर। तो बच्चों हमें इसके लिए क्या पता होना चाहिए, वर्नलाइजेशन के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी फसल कौन से समय की है, गर्मियों की है, सर्दियों की है, स्प्रिंग में है वो उसका हार्वेस्ट होगा, और पूरे यदि जीवन चक्र में यदि वो सर्दी वाली है तो कब उसको हम हार्वेस्ट करेंगे। वर्नलाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, तभी आप प्रॉपर उसका यील्ड को, अ, मतलब प्राप्त कर पाओगे, या हम कहेंगे प्रॉपर फ्लावरिंग कर पाओगे। तो I hope कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। कुछ नहीं है इस चैप्टर में, सिर्फ और सिर्फ रीडिंग है, शॉर्ट नोट्स बनाने की ज़रूरत है, कॉन्सेंट्रेट होने की ज़रूरत है, बस बहुत छोटू सा एफर्ट लगाना है, अच्छे से नंबर गेन कर सकते हो, राइट। तो फिर मिलेंगे न्यू चैप्टर के साथ, जब तक धन्यवाद।